हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, कक्षा दस के जितने भी छात्र 2024 में बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रार्थना पत्र लिखने के लिए आएगा और ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में चार नंबर का प्रश्न आने वाला है। तो आज आप सभी को छात्रवृत्ति के लिए प्रार्थना पत्र बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे लिखेंगे और प्रार्थना लिखने का सही तरीका क्या है, आप सभी को बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और अपना चार नंबर पक्का कीजिए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए आप कॉपी पे प्रार्थना पत्र को कैसे लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए छात्रवृत्ति के लिए प्रार्थना पत्र जो लिखना रहेगा, आपको लिखने का तरीका क्या है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपको प्रार्थना पत्र लिखना रहेगा तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। आप क्या कीजिएगा, यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा और यहाँ पे लिखिएगा, सबसे पहले लिखिएगा सेवा में। सबसे पहले यहाँ पे लिखना पड़ेगा सेवा में, ठीक। सेवा में लिखने के बाद कामा कर लीजिएगा। कामा करने के बाद यहाँ से जिसको लिखना रहेगा, जैसा प्रधानाचार्य को लिखना है तो प्रधानाचार्य यहाँ पे डालिएगा, लिखिएगा श्रीमान, श्रीमान प्रधानाचार्य, धानाचार्य जी, ठीक है, प्रधानाचार्य जी, कामा कीजिएगा। देखिए जब यहाँ सेवा में लिखते हैं तो यहाँ से लाइन छोड़ के थोड़ा सा जहाँ से हम इसको इधर से लिखना प्रारंभ कीजिएगा। फिर यहाँ पे आप किसी भी कॉलेज का नाम डाल सकते हैं, अपने कॉलेज या किसी भी कॉलेज का नाम। तो चलिए है एक कॉलेज का नाम डाल देते हैं K P, K P inter college, inter college. और यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट का नाम कोई डाल दीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम आगरा डाल देते हैं। आपको जो राज्य का नाम लिखना होगा आप लिख लीजिएगा, ठीक है। आगरा लिख दीजिए, गाजीपुर लिख दीजिए, उन्नाव लिख दीजिए, बलिया लिख दीजिए, जो जिला है वो जिला यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब यहाँ लिखने के बाद आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ से लिखिएगा। देखिए अब लाइन छोड़ के यहाँ से लिखिएगा महोदय। अब महोदय को जब लिखेंगे तो सेवा के नीचे जैसे यहाँ सीधे यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा और लिखिएगा महोदय, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, महोदय, ठीक है। यहाँ द है, महोदय बनाइएगा और कामा कर लीजिएगा। कामा करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, लिखिएगा आप इसके। अब जब अगला लाइन लिखना है तो इसके नीचे से यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा। सविनय निवेदन है, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय आपके विद्यालय की कक्षा दस कक्षा दस, ठीक है, कक्षा दस, ठीक है। जैसे अब यहाँ से लिखना होगा तो अब देखिए जैसे यहाँ पे लाइन आपका कंप्लीट नहीं हुआ, अब लिखना होगा तो जहाँ पे महोदय लिखेंगे यहाँ से प्रारंभ करेंगे ना, तो कक्षा दस का छात्र हूँ, का छात्र हूँ, ठीक है। अब लिखिएगा मैं सदैव, मैं सदैव ही अपनी कक्षा में, कक्षा में उत्तम अंकों, अंकों से, अंकों से, ठीक है, अंकों से उत्तीर्ण, उत्तीर्ण होता रहा हूँ, उत्तीर्ण होता रहा हूँ। <clears throat> अब देखिए इसके बाद क्या लिखेंगे आप, ठीक है, यहाँ पे उत्तीर्ण होता हूँ रहा लिख दिए। अब लिखने के बाद अब लाइन छोड़ दीजिएगा। लाइन छोड़ने के बाद सविनय निवेदन है कि यहाँ से लिखना प्रारंभ कीजिएगा कि मेरे घर। और देखिए आप ध्यान दीजिएगा कि जब इस लाइन में वाक्य आपका एक कंप्लीट हो जाएगा, जब अगला लाइन प्रारंभ करना होगा तो आप क्या कीजिएगा कि यहाँ से नीचे से, यानी सविनय निवेदन तो यहाँ से लिखना प्रारंभ कीजिएगा कि मेरे घर की आर्थिक, आर्थिक स्थिति, स्थिति ठीक नहीं है, ठीक है, स्थिति अच्छी नहीं है, ठीक नहीं है, लिख सकते हैं अच्छी नहीं है, यहाँ पे नहीं लिखिएगा, नहीं है, ठीक है। डर है, डर है, देखिए यहाँ वाक्य कंप्लीट नहीं हो रहा है तो अब यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा। डर है कि, डर है कि कहीं अर्थाभाव, अर्थाभाव के कारण, कारण मेरी पढ़ाई, पढ़ाई न छूट जाए, जाए, ठीक है, इस तरह लिखेंगे। अब लिखिए यहाँ से अतः आशा है, है कि आप मुझे आप मुझे विद्यालय कोष विद्यालय कोष कोष से छात्रवृत्ति, ठीक है, इस तरह लिखिएगा छात्रवृत्ति, ठीक है, देख लीजिए आप छात्रवृत्ति लिखा गया है, छात्रवृत्ति प्रदान करने की, प्रदान करने की कृपा करें, कृपा करें, ठीक है। इतना लिखने के बाद, ठीक है, इतना लिख दीजिएगा। अब इसके बाद लिखिएगा कि जिससे जिससे मैं अपनी पढ़ाई अपनी पढ़ाई अग्रसर अग्रसर, ठीक है, देखिए यहाँ पे अग्रसर लिखा है, यहाँ पे अग्रसर लिख लीजिएगा इस तरह, अग्रसर कर कर सकूं, ठीक है। देखिए हो गया। अब इतना लिखने के बाद आप लिख दीजिएगा। अब इतना लिखने के बाद आप क्या लिख दीजिएगा, देखिए यहाँ मेरे लिखा है ना, तो यहाँ से लिखिएगा मैं, ठीक है, अगला लाइन लिख लीजिएगा, मैं आपसे विनम्र निवेदन करता हूँ, विनम्र निवेदन दन करता हूँ करता हूँ कि मुझे छात्रवृत्ति छात्रवृत्ति, देखिए ठीक है, यहाँ पे लिखा गया छात्रवृत्ति देने की कृपा करें, कृपा करें, ठीक है, यहाँ फुल स्टॉप कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आपका एप्लीकेशन कंप्लीट होता है। अब देखिए आपको अगले लाइन लाइन में क्या करना है, यहाँ पे कोने साइड, इस साइड, दाहिने साइड, यहाँ से लिखिएगा आपका आज्ञाकारी शिष्य, आपका आज्ञाकारी आज्ञाकारी शिष्य, ठीक है, आपका आज्ञाकारी शिष्य। देखिए आपको नाम तो बोर्ड के एग्जाम में लिखना नहीं, तो यहाँ लिख दीजिए X Y Z, X Y Z कोई भी अक्षर यहाँ पे लिख दीजिएगा और नीचे लिख दीजिएगा कक्षा दस, ठीक है, यहाँ पे कक्षा दस लिख दीजिएगा और यहाँ पे आप दिनांक डाल दीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या डाल देंगे, दिनांक, बाएं साइड कोने में क्या डाल दीजिएगा, दिनांक, और दिनांक जिस तारीख को आप पत्र लिखिएगा उसी तारीख का आप डेट डाल दीजिएगा। चलिए आज हम लिख रहे हैं तो आज का डेट उन्नीस ज़ीरो दो दो हज़ार चौबीस। यहाँ पे कोई भी डेट डाल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप डेट के लिए कंफ्यूजन मत रहिएगा, जिस दिन आप पत्र लिखिएगा उसी दिन का आप डेट डाल दीजिएगा। देखिए ये आपको छात्रवृत्ति के लिए, ठीक है, इस प्रकार से यदि बोर्ड के एग्जाम में छात्रवृत्ति के लिए प्रार्थना पत्र लिखने के लिए आता है तो टोटल चार नंबर का आता है, और जैसे लिखे हैं इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आप लिखिएगा, ठीक है। देख लीजिए इसी प्रकार से बस इतना लिख देंगे तो आपको एग्जाम में टोटल चार नंबर आपको देगा। बस आपको प्रार्थना पत्र लिखते समय बस ये पैराग्राफ जो होता है ना, सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, केपी इंटर कॉलेज आगरा और महोदय, ये पैराग्राफ आपको पता होना चाहिए, और लास्ट में ये पैराग्राफ आपको पता होना चाहिए, और इसके बीच में अपना सब जो जिस कारण से आप अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं वो कारण यहाँ पे आपको लिखना पड़ता है बीच में, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आप अपना छात्रवृत्ति के लिए प्रार्थना पत्र जरूर याद कर लीजिए और इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिख के चले आइएगा। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार से छात्रवृत्ति के लिए, सफाई के लिए जितने भी प्रार्थना पत्र हैं आप सभी को करा देंगे। आप इन सभी प्रार्थना पत्रों को तैयार करके बोर्ड के एग्जाम में चले जाइए। हंड्रेड परसेंटेज जो प्रार्थना पत्र करवा रहे हैं यही प्रार्थना पत्र आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।